दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि टीम इंडिया ने वेस्टइंडीज को शुक्रवार को कोलकाता के ईडन गार्डन्स में तीन मैचों की टी सीरीज़ के दूसरे मैच में आठ रनों से हरा दिया, जहाँ पर इस जीत के साथ टीम इंडिया ने दो शून्य से अजय बढ़त बना लिया। और वहीं वनडे में शानदार प्रदर्शन करने के बाद भारतीय टीम ने तीन मैचों की टी सीरीज़ पर भी अपना परचम लहराया। हालाँकि दोस्तों, दूसरा टी मुकाबला जीतना भारतीय टीम के लिए उतना आसान नहीं था जितना कि आप सभी को लग रहा है। तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार अंतिम दो ओवरों में कैसे भारतीय टीम ने दूसरा टी मुकाबला जीतकर इतिहास रच डाला। और अगर आप भी भारतीय टीम की सीरीज़ जीत से खुश हो तो आप अभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और दोस्तों, आप भी हमें नीचे कमेंट में बताइएगा कि rohit sharma बेहतरीन कप्तान है या फिर विराट kohli. तो चलिए अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस खबर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीन मैचों की टी सीरीज़ का दूसरा टी मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन्स में खेला गया, जहाँ इस मुकाबले में वेस्टइंडीज टीम के कप्तान कायरन पोलार्ड ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया और पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम ने 20 ओवर में पाँच विकेट के नुकसान पर एक सौ छियासी रन बनाए और वेस्टइंडीज की टीम को एक सौ सत्तासी रनों का लक्ष्य मिला। हालाँकि दोस्तों, मैच पूरा बढ़िया चल रहा था और यहाँ पर भारतीय टीम का स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा दमदार था और भारत की तरफ़ से सबसे ज़्यादा रनों की पारी विराट kohli और Rishabh Pant ने खेली थी, जहाँ Rishabh Pant ने बावन रन बनाए थे तो वहीं विराट kohli ने भी बावन रन बनाए थे। हालाँकि फिर जब मैदान पर वेस्टइंडीज टीम के खिलाड़ी उतरे तो आते से ही हर एक खिलाड़ी ने ताबड़तोड़ अंदाज में रन बनाने शुरू कर दिए। शुरुआत में तो ब्रेंडन किंग ने तूफानी चौके लगाए, लेकिन उसके बाद फिर जब उनका विकेट गिर गया और काइल मेयर्स आउट हुए तो वेस्टइंडीज की टीम थोड़ी फंसती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन फिर टीम को वापसी करवाई निकोलस पूरन और रोवमैन पॉवेल ने मिलकर। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों ही खिलाड़ियों ने भारत के खिलाफ ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी की और भारत के लिए ये दोनों ही वो खिलाड़ी थे जो कि एक चिंता का विषय बन चुके थे और ऐसा लग रहा था कि शायद अब भारत के हाथ से ये मुकाबला पूरी तरह से फिसल रहा है, क्योंकि यहाँ पर निकोलस पूरन इकतालीस गेंदों में बासठ रनों पर खेल रहे थे और रोवमैन पॉवेल छत्तीस गेंदों में अड़सठ रन बनाकर। हालाँकि दोस्तों, फिर यहाँ पर मैच को पलटा bhuvneshwar kumar ने। दरअसल उन्नीसवां ओवर शुरू हुआ और उन्नीसवें ओवर में भारतीय टीम को जीतने के लिए वेस्टइंडीज की टीम के विकेट गिराने ज़रूरी थे और वेस्टइंडीज की टीम को जीतने के लिए बस मात्र 12 गेंदों में 28 रनों की ज़रूरत थी। हालाँकि दोस्तों, यहाँ पर निकोलस पूरन और रोवमैन पॉवेल मैदान पर टिके हुए थे और इसी ओवर में दोनों ही खिलाड़ियों ने अपनी शतकीय साझेदारी भी पूरी कर ली। लेकिन फिर बाद में जब bhuvneshwar kumar उन्नीसवां ओवर डालने के लिए आए तो उन्नीसवें ओवर की तीसरी ही गेंद पर bhuvneshwar kumar ने निकोलस पूरन का विकेट चटका दिया, जिसके चलते निकोलस पूरन बासठ रन बनाकर आउट हुए और bhuvneshwar kumar की शानदार गेंद को वो समझ ही नहीं पाए और गेंद सीधा उनके बल्ले का किनारा लेकर रवि बिश्नोई के हाथों में गई। तो वहीं दोस्तों, फिर निकोलस पूरन के आउट होने के बाद मैदान पर उतरे थे कायरन पोलार्ड। हालाँकि यहाँ पर उम्मीद थी कि कायरन पोलार्ड और रोवमैन पॉवेल ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर कर टीम को कहीं जिताना थे और अंतिम और बीसवें ओवर में वेस्टइंडीज की टीम को जीतने के लिए बस मात्र छह गेंदों में पच्चीस रन चाहिए थे और यहाँ पर फिर मैदान पर उतरे harshal पटेल बीसवां ओवर डालने के लिए और बीसवें ओवर में जब रोवमैन पॉवेल ने दो लगातार छक्के लगा दिए थे तो उसके बाद ऐसा लग रहा था कि अगली दो बॉलों में कहीं रोवमैन पॉवेल दो छक्के लगाकर टीम को जीत ना दिला दे और लेकिन harshal पटेल ने अपनी शानदार गेंदबाजी के आगे ऐसा कुछ होने नहीं दिया और rohit sharma की कप्तानी और साथ में भारतीय टीम की शानदार गेंदबाजी की बदौलत भारतीय टीम ने बड़ी ही मुश्किलों से अंतिम ओवर में इस मैच को जीता। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम का प्रदर्शन बेहद ही लाजवाब था, क्योंकि यहाँ पर भारतीय टीम की जीत में हर एक खिलाड़ी का महत्वपूर्ण योगदान रहा है, क्योंकि यहाँ पर ना तो अगर बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी करते और उस समय पर जब virat kohli आए थे तो भारतीय टीम के दो लगातार विकेट गिर चुके थे और भारतीय टीम पूरी तरह से मुसीबत में थी, लेकिन फिर भी उन्होंने अंत में आकर पारी को संभाला जिस तरह से वो काबिल तारीफ है और इसी के साथ भारत ने सभी के योगदान से इस मुकाबले को जीता। बाकी अब आपकी क्या राय है भारतीय टीम के प्रदर्शन के बारे में और आप भारत के प्रदर्शन को दस में से कितना अंक देना चाहोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।